Hello everyone, welcome to IndiaBuddy. आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल IndiaBuddy में। स्टूडेंट्स, आज महाराष्ट्र का ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का रिजल्ट लगने वाला है, वो भी है शाम को चार बजे। तो आज मैं आपके सामने एक अपडेट लेके आया हूं जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि जो ऑफिशियल साइट गवर्नमेंट ने दी है वो ऑफिशियल साइट चल रही है कि नहीं चल रही है, और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज कौन सी साइट पे आपको टारगेट करना चाहिए और कौन से एप्लीकेशंस को आपको देखना चाहिए जिसके बेस पे आपको रिजल्ट जो है वो बहुत ज्यादा फास्ट दिखे। तो मैं पूरा आपके सामने एक पूरा टेस्ट लेके आया एंड प्लीज इस वीडियो को आप शेयर कर देना एंड इस वीडियो को पूरा देखना स्टूडेंट्स। अगर आप पूरा नहीं देखेंगे तो चांसेस है कि आपके जो रिजल्ट है स्टूडेंट्स वो आपको बहुत देर के बाद दिखे, दूसरा बच्चा आपसे पहले रिजल्ट देख लेगा। तो मैं सारे अपडेट आपके सामने लेके आया हूं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये महा H S S C board dot in है। इस पे कुछ नोटिफिकेशन आया था कल, अगर आप देखोगे तो यहाँ पे बैठक क्रमांक, कौन से साइट्स, उनके बारे में बताया गया। तो अगर आप देखोगे आपको साइट्स तो दिए हैं, लेकिन सब बच्चे इस पे जाएंगे तो मैं सबसे पहले आपको एक शॉर्टकट बताता हूं जिसके थ्रू आप ऐप के थ्रू इस चीज पे लेके जा सकते हैं। तो चलिए पहले मैं आपको वो ऐप दिखाता हूं। सो स्टूडेंट्स, आपको ये ऐप दिख रहा है, ये Maharashtra Board Result 2021 का है। मैं आपको बताता हूं, मैं ये ऐप का नाम आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हूं इस वीडियो के। तो जब आप इस ऐप पे जाते हो तो थोड़ा आपको ऐड आता है, आप देख सकते हैं Maharashtra Board Result 2021। तो यहाँ पे आपको वो चीज आती है और यहाँ पे आपको कुछ एड्स भी आते हैं जिनको आपको स्किप करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं 10th result and 12th result. तो जब मैं ट्वेल्थ के रिजल्ट पे क्लिक करता हूं तो ये मुझे बताता है कि चेक रिजल्ट नाउ, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखोगे ऊपर एक इंडिकेशन उसने पहले ही दे दिया कि रिजल्ट जो है वो चार बजे तक जाएगा। अगर अभी आप इस पे क्लिक करने की कोशिश करते हो तो नीचे लिख के आता है the link will be activated when result is declared. तो आप इस चीज को समझ सकते हो। अब मैं आपको एक चीज और बताता हूं कि आपको लगे कि ये क्या सही में जाता है क्या। अगर आप टेंथ के रिजल्ट पे क्लिक करते हैं एंड यहाँ पे आप क्लिक करते हो कि चेक रिजल्ट नाउ, तो उसके बाद अगर आप देखेंगे ये सीधा उस पोर्टल पे लेके जाता है। तो ये भी एक बहुत अच्छा तरीका है कि हर बच्चा अगर साइट के ऊपर जाता है तो आप अपना रिजल्ट इसके थ्रू देख सकते हैं एंड सबसे पहले भी देख सकते हैं। तो ये तो हो गया उस एप्लीकेशन की बात। एंड इसका डिस्क्रिप्शन मैंने स्टूडेंट्स, आप इसका जो डिटेल है, दो एप्लीकेशन है, उसका डिटेल मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब हम देखते हैं कि जो ऑफिशियल साइट गवर्नमेंट ने दी है उसमें से कितनी चल रही है। तो चलिए अब ऑफिशियल नोटिस की तरफ बढ़ते हैं। सो स्टूडेंट्स, ये रहे सारे आपके ऑफिशियल नोटिस। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे H S C result dot eleventh admission dot O R G, M S B S H S E dot co dot in है, फिर H S C result dot M K L C dot O R G, Maha result dot N I C, फिर लोकमत न्यूज़ एटीन डॉट कॉम। ये थोड़ा एक डाउटफुल आ गया स्टूडेंट कि ये क्यों आया है। फिर डब्ल्यू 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 महा रिजल्ट के बारे में तो इन्होंने बताया है कि महा रिजल्ट एंड ये जो साइट्स है इस पे सारे डिटेल्स मिलेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, पहले पीछे से स्टार्ट करते हैं। Student W W sorry S T T P S dot Colon double slash Lokmat dot news eighteen dot com के अगर आप जाते हो तो यहाँ पे कुछ रिजल्ट नहीं है स्टूडेंट, आप देख सकते हैं Lokmat dot news dot news eighteen dot com, ये कोई एक न्यूज़ 18 का एक पेज ओपन होता है। तो पहली चीज है यहाँ पे आपका रिजल्ट नहीं आएगा, तो आप इस साइट को तो मत देखना स्टूडेंट्स, मैं आपको पहले बता रहा हूँ। देखिए यही मैं सिर्फ चीज लेके आता हूँ, बच्चे फंस जाते हैं इस सभी चीज में। अब मैं आपको दूसरा एक साइट दिखाता हूँ जो है Maha result dot N I C dot in. जब आप इस साइट पे जाते हो Maha result dot N I C dot in, तो ये साइट एक्टिव है एंड इस पे बोला गया है कि एच एस सी का जो रिजल्ट है वो चार बजे मतलब सिक्सटीन आवर्स में लगने वाला है। तो ये साइट तो एक्टिव है, तो आप इस पे इस चीज को देख सकते हैं। थर्ड हम देखेंगे कि H S C result dot M K L M K C L dot O R G, उस साइट पे जब हम जा रहे हैं तो ये भी एक्टिव है। अगर आप देख रहे हो ये एक्टिव है और यहाँ पे आपको रिजल्ट आ जाएगा, क्योंकि देखो यहाँ पे मेंशन किया जा रहा है। नेक्स्ट है कि M S B S H S C dot co dot in, तो इस साइट पे अगर आप देखते हो तो ये साइट भी एक्टिव है, यहाँ पे इस चीज को बारे में बताया जा रहा है। उसके बाद अगर आप देखोगे, उसके बाद अगर नेक्स्ट जो है हमारे पास, अगर आप देखोगे कि जो H S C result dot eleventh admission dot O R G, जब आप इसमें जाते हो तो यहाँ पे भी अगर आप देख रहे हो तो ये भी साइट एक्टिव है। लेकिन अब क्वेश्चन ये अराइज होता है कि सर ये सारी साइट्स तो है, लेकिन इसका इंटरनली वो किससे कनेक्ट होगा वो गवर्नमेंट ने नहीं बताया। गवर्नमेंट ने एक्चुअली देखा जाए तो लोड को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, लेकिन मेन साइट के बारे में नहीं बताया है। और एक चीज मैं आपको बता दूं कि ये जो Maha H S C board dot in है, यहाँ पे भी एक आपको आ जाएगा कि एच एस सी रिजल्ट, जैसे ये SSC result है वैसे एच एस सी रिजल्ट बोल के भी आने वाला है। तो एक चीज तो मैं ये बताऊं, अब कई बच्चों ने मुझे बोला है कि सर हमारा सीट नंबर्स नहीं मिल रहे हैं या रिजल्ट में अगर कुछ फॉल्ट आता है, तो आपके पास स्टूडेंट ऑफिशियली अगर आप देखोगे आपको एक नोटिफिकेशन और आया जिसमें आपको कॉन्टैक्ट नंबर्स दिए गए अपने अपने लोकेशन के हिसाब से। तो अगर आपको रिजल्ट में कुछ प्रॉब्लम हो रहा है आप इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं। नाम और नंबर्स दिए, जैसे पुणे के लिए दिया है, नागपुर के लिए दिया है, औरंगाबाद के लिए दिया है, मुंबई के लिए दिया है। सिमिलरली अगर आप देखते हो तो ये कोल्हापुर, अमरावती, नासिक, लातूर, कोंकण इसके ऊपर दिया। तो आप कई लोग पूछेंगे कि सर ये डिटेल कहाँ है। ये डिटेल अगर स्टूडेंट्स आप Maha H S S C board dot dot in पे जाओगे, मैं रिफ्रेश मारता हूँ जब इस पे, तो आप देखोगे यहाँ पे बोला गया है कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप इस पे तकरार कर सकते हैं। तो ये वाली लिंक पे अगर आप क्लिक करोगे तो सेम आप यही पेज आपके सामने ओपन होता है। तो ये सब नंबर्स पे भी आप बहुत लोग बोल रहे थे कि सर सीट नंबर नहीं दिख रहा, नाम गलत आ रहा है, रिजल्ट में कुछ गड़बड़ है आपको लग रहा है, तो आप सीधा इन पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं स्टूडेंट्स। तो ये सारी अपडेट्स थी। तो मैंने आपको इन शॉर्ट क्या बताया कि आप एप्लीकेशन ऐप इस्तेमाल कर लीजिए। अगर आप वेबसाइट पे देख रहे हैं तो ये लास्ट वाली वेबसाइट को आप इग्नोर मारिए, जो Lokmat dot news eighteen dot com है, इसको आप छोड़ दीजिए। उसके अलावा जो चार साइट है उस पर आप जा सकते हैं। जो फास्टेस्ट अगर आप होगा तो आप ऐप के थ्रू भी जा सकते हैं, या आप H S C result eleventh admission O R G या आपका जो फास्ट रह सकता है वो है महा result dot N I C dot in students. So please students इसको आप शेयर कर दीजिए, जितने भी students हैं इसको आप शेयर कर दीजिए एंड चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखिए क्योंकि आगे बहुत ज़्यादा अपडेट्स आपको मिलने वाले हैं। So thank you very much for watching IndiaBuddy. जय हिंद, जय महाराष्ट्र।